Hello friends and welcome back to our channel Smart Traders Club. और दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, इस चैनल के माध्यम से, इस वीडियो के माध्यम से हम nifty 50 और Bank Nifty का डेली एनालिसिस करते हैं। ये एनालिसिस करने के लिए हम यूज करते हैं Technical Analysis का और साथ में रीड करते हैं Option Chain को। दोस्तों, ये एनालिसिस करने के साथ में ही नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में nifty 50 और Bank Nifty में जो Levels पॉसिबल होते हैं, हम उन Levels के बारे में डिस्कस करते हैं, उन्हें नोट डाउन करते हैं, ताकि नेक्स्ट डे जब भी आप nifty 50 या Bank Nifty में कोई पोजीशन बनाएं तो इन Levels को ध्यान में रखते हुए अपनी स्ट्रेटजी को डिजाइन कर सके। साथ में हम डिस्कस करते हैं हमारे इंट्राडे ट्रेड्स के बारे में and logic behind that trade too. दोस्तों, हमारी कोशिश होती है कि ये वीडियो आप तक रोज रात को 9 बजे या 9 बजे के पहले पहुंच जाए। साथ में इस चैनल पर आपको Technical Analysis और ट्रेडिंग टेक्निक से रिलेटेड वीडियोस भी रेगुलरली देखने को मिलते रहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप ऑप्शंस के अंदर, डेरिवेटिव्स के अंदर ट्रेड करते हैं तो Option Chain को किस तरह से इफेक्टिवली रीड करना चाहिए, कौन से स्ट्राइक के ऊपर में बायर एक्टिव है या सेलर्स एक्टिव है, या कौन से स्ट्राइक पे काम करने की वजह से आपको मैक्सिमम बेनिफिट हो सकता है। इसी के साथ में टेक्निकल पैटर्न्स को किस तरह से डेरिवेटिव्स के साथ में मिक्स करके ट्रेड करें, इन सब सब्जेक्ट को कवर करते हुए वीडियोस आपको हमारे प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से नई नई चीज़ों को सीखते रहने के लिए और अपने आप को अपडेट रखने के लिए हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें। इसी के साथ अगर आप हमारे चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को ज्वाइन भी कर सकते हैं, उसकी मेंबरशिप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे सिल्वर, गोल्ड एंड प्लेटिनम ये तीन मेंबरशिप हम ऑफर करते हैं। इनके सब गोल्ड आपको निफ्टी और Bank Nifty के जो डेली के फ्यूचर्स के लेवल होते हैं हम आपके साथ में वो शेयर करते हैं। और अगर आप प्लेटिनम मेंबरशिप के लिए जाते हैं तो आपसे लाइव मार्केट के अंदर में जो मैं ट्रेड इनिशिएट करता हूँ उस ट्रेड के बारे में इंफॉर्मेशन भी शेयर करता हूँ। सो दोस्तों, शुरू करते हैं हम हमारा आज का वीडियो जो है nifty 50, Bank Nifty और हमारे इंट्राडे ट्रेड्स के बारे में।
सो, दोस्तों शुरू करेंगे इंडिया विक्स के साथ में। इंडिया विक्स 22.95 पे काम करता हुआ, लगभग लगभग 23 पे काम करता हुआ नजर आ रहा है। 0.26 पॉइंट की गेन देखने को मिल रही है। और कैंडल देखिए किस तरह का कैंडल देखने को मिल रहा है आपको। आज फिर आपको एक लॉन्ग लेग कैंडल देखने को मिल रहा है। आप एक चीज जो यहाँ पे देखने को मिल रही है कि हायर साइड में उसका जो हायर रेंज है वो ऊपर की तरफ जाता हुआ नजर आया। ये थोड़ी सी टेंशन की बात है, मार्केट में पैनिक इसकी वजह से बढ़ जाता है। तो पैनिक बढ़ते हुए हमने आज मार्केट में देखा भी आज के दिन में किस तरह से निफ्टी और Bank Nifty शार्प फॉल हुए और then उसके बाद में ऊपर जाते हुए नजर आए। निफ्टी 11,933, 900 के ऊपर क्लोजिंग देने में सक्सेसफुल रहा, ये बहुत बड़ी बात है। तो, 11,800 भी टूट गया था दिन के अंदर में। 11,923 पे काम करता हुआ निफ्टी फ्यूचर है। Bank Nifty 323 पॉइंट्स की गेन के साथ में 24,600 के ऊपर क्लोजिंग देने में सक्सेसफुल रहा है। Bank Nifty फ्यूचर 24,700 पे काम करता हुआ नजर आया है। निफ्टी फ्यूचर और Bank Nifty फ्यूचर दोनों प्रीम दोनों प्रीमियम के ऊपर में, नहीं माफ करिएगा, Bank Nifty आपका प्रीमियम पे काम करते हुए नजर आया, लेकिन निफ्टी फ्यूचर मामूली से डिस्काउंट पे काम करते हुए फिलहाल के टाइम पे नजर आया। सो, बात करेंगे nifty 50 के बारे में, बात करेंगे Bank Nifty के बारे में, बात कर लेते हैं आज के ट्रेड के बारे में। आज के दिन में हमने कौन सा ट्रेड इनिशिएट किया था उसके बारे में डिस्कस करेंगे। सो, दोस्तों आज के दिन में तीन ट्रेड लिया हुआ था। मॉर्निंग में 25,000 सी लिया था। रीजन क्या था लेने का, कल का अगर आपने वीडियो देखा होगा तो मैं उसमें क्लियर कट बोला था कि अगर 24,500 550 के ऊपर अगर Bank Nifty ट्रेड करता है, सस्टेन करता है, तो 25,000 जाने के पूरे चांसेस बनते हैं। इसलिए out of the money call हमने यहाँ पे लिया हुआ था, लेकिन कुछ मूव देखने को मिला नहीं उसके अंदर में, इसके लिए उसे नाइन रुपीज के लॉस के ऊपर में उसे स्क्वायर ऑफ कर दिया। बाद में निफ्टी 12,000 पी बाय किया था, 53 रुपीज में बाय किया, it moved up till 173। Fall expected था इतना होगा, वो एक्सपेक्टेड नहीं था। 63 के ऊपर मैं उसे स्क्वायर ऑफ किया एंड उसके अंदर में कुछ 18% का प्रॉफिट बुक हुआ। Then जैसे ही निफ्टी नीचे गिर रहा था उस टाइम पे एक कॉन्ट्रा कॉल लिया और बाय किया 11,900 सी, 91 रुपीज एवरेज करके 103 एंड 79 पे बाय किया हुआ था और एवरेज करके उसे 91 पे लेके आए, 131 के अंदर में उसे स्क्वायर ऑफ किया, वहां पे लगभग 44% का प्रॉफिट बुक होते हुए नजर आया। सो, आपको ये सारे मैसेजेस जो ये ट्रेड्स हैं मैं दिन भर में शेयर करता हूँ, डेफिनेटली ये सारे के सारे ट्रेड्स आपको आपके मोबाइल पे मिल रहे होंगे अगर आप हमारे प्लेटिनम मेंबर्स हैं तो। अगर आप हमारे प्लेटिनम मेंबर्स हैं और अगर आपको ट्रेड नहीं मिल रहे हैं तो आप eight two nine one eight zero two nine two six के ऊपर में व्हाट्सअप कर सकते हैं, you can take help from him. चलिए देख लेते हैं इंडेक्स कल के दिन में क्या काम कर सकता है, निफ्टी और Bank Nifty कल के दिन में कैसे मूव कर सकता है, बात करेंगे उसके बारे में। बात करेंगे Bank Nifty के बारे में। Bank Nifty डे स्टार्टिंग जहां पे आज की शुरुआत हुई, काफी बढ़िया वहां से एक रैली देखने को मिला। और रैली कब तक देखने को मिला? रैली सिर्फ 15 मिनट तक ही देखने को मिला। आफ्टर that small bodies देखने को मिली, कंसोलिडेशन क्लियर कट समझ में आ रहा था और ऐसा लग रहा था कि यहाँ पे कहीं ना कहीं Bank Nifty एक रुकावट ले सकता है, एक रुक सकता है। दो 24,500 के ऊपर जाने पे एक्सपेक्टेड था कि रैली आपको अच्छी खासी देखने को मिल सकती है, but we made high of 24,815 somewhere. After that जिस तरह से Bank Nifty में फॉल हमने देखा, सेम वे Bank Nifty के अंदर में भी फॉल आया। Bank Nifty went down 24,150 point, exactly अगर देखें तो 24,100 तक का लो बनाया और उसके बाद में फिर से रिकवरी हुई। क्लोजिंग कहाँ हुई? 26,000, 24,642 के आसपास में। देख लेते हैं पहले Levels के बारे में। तो अब हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल बना वो 24,800 के आसपास का बना हुआ है। क्लोजिंग हमारी 24,642 के आसपास में हुई है। जब तक 24,500, 550 के ऊपर की क्लोजिंग कंटिन्यू होती है, चांसेस ज्यादा रहेंगे 25,200 अचीव करने की। अगर 24,300 के नीचे क्लोजिंग देखने को मिल जाती है, या टू बी स्पेसिफिक 24,400 के नीचे की क्लोजिंग अगर एक बार देखने को मिल जाती है Bank Nifty के अंदर में, तो चांसेस है कि हम 23,700 की तरफ जाते हुए फिर से एक बार नजर आए। डेली कैंडल पे देखिए क्या बना है।
Higher high higher low pattern continue form होता हुआ नजर आया है। और चौथे दिन की मैं बात कर रहा हूं आज के दिन में ये रैली देखते हुए एक बार तो इतनी क्लैरिटी मिल रही है कि 25,000 एक बार टच होगा, Bank Nifty होना भी चाहिए अगर न्यूज़ ना न्यूट्रल, न्यूज़ न्यूट्रल रहे, पॉजिटिव और निगेटिव साइड की कुछ न्यूज़ नहीं आए तो एक बार 25,000 टच होना चाहिए। बस 200 पॉइंट ही तो रह गया है जो आज हमने हाई बनाया वहां से, और जहां पे क्लोजिंग दी है वहां से लगभग लगभग आपको 350 पॉइंट्स का ट्रैवल करना पड़ेगा। वहां पे अगर 25,200 के आसपास में मिलता है Bank Nifty, अगर 25,100 के रेंज में अगर मिलता है तो एक बार यहां से शॉर्ट पोजीशन बनानी चाहिए। क्यों बनानी चाहिए? क्योंकि चांसेस है कि वापस से 24,600 मार्केट आता हुआ नजर आए। नीचे की तरफ 24,100 से लेके 24,200 एक बढ़िया बाई जोन दिख रहा है। यहाँ पे अगर मिलता है तो 24,600 के टारगेट के लिए एक बार काम किया जा सकता है Bank Nifty के अंदर में। Option Chain देख लेते हैं, Option Chain में क्या हो रहा है। सो, हमने क्लोजिंग कहाँ दी है, 24,635 के ऊपर हमने क्लोजिंग दी है। सो will check कि कहाँ पे कैसे क्या पोजीशन बनता हुआ नजर आ रहा है Option Chain के अंदर में। 24,600 हमारा एट the money है, 7,711 एंड 6,397 का ओपन इंटरेस्ट है। इतने लॉट्स वहां पे ओपन है। हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट 25,000 पे प्लेस है, कितना 50,210। उसके बाद में 25,500 पे एक ओपन इंटरेस्ट देखने को हमें मिल रहा है। कॉल साइड का एक इन द मनी के अंदर में 17,000 का अभी भी ओपन इंटरेस्ट 24,500 पे बना हुआ है। वहां पे आज 19,000 लॉट की अनवाइंडिंग भी हुई है। लॉन्ग्स बनते हुए नजर आए, जितने भी in the money contract and 24,800 तक लॉन्ग्स बनते हुए नजर आ रहे हैं और उसके बाद में शॉर्ट में एडिशन होते हुए नजर आया। सबसे ज्यादा एडिशन कहाँ हुआ या एक्टिविटी सबसे ज्यादा कहाँ देखने को मिली, तो एक्टिविटी सबसे ज़्यादा आपको 24,500 पे देखने को मिली है, 19,386 का अनवाइंडिंग है और एडिशन अगर बोले तो 13,240 का एडिशन, 48 का एडिशन आपको 25,000 पे देखने को मिल रहा है। पुट साइड में देखिए हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट कहाँ है। पुट साइड का हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट 44,632 के साथ में 24,000 पे है। कल एक्सपायरी है और एक्सपायरी के पहले, ठीक पहले दिन अगर कुछ समझ में अभी आ रहा है तो वो एक क्लैरिटी है कि 24,000 से लेके 25,000 कल इंपॉर्टेंट लेवल का होने वाला है। एक बार 24,000 के पास में जाते हैं बाय कर लीजिए, एक बार 25,000 के पास में जाते हैं सेल कर लीजिए। ये कल के हिसाब से देखने को मिल रहा है। फ्राइडे के दिन में क्या होगा उसके बारे में बात नहीं कर रहे, लेकिन कल एक्सपायरी के पास में अगर किसी भी न्यूज़ के चलते हुए गैप अप मिल जाता है, 24,900 मिल जाता है, तो आप आज का दिन, आज का जो हाई था 24,800 उसको तोड़ के ऊपर की तरफ जा रहे हैं। सो एक बार 25,000 के आसपास में रुकता है मार्केट तो बढ़िया, अगर नहीं रुकता है तो शॉर्ट पोजीशन बना लेनी चाहिए, पुट बाय कर लेना चाहिए। अगर 24,100 के आसपास में मिलता है तो जैसे मैंने पहले मेंशन किया एक बाय पोजीशन बना लेनी चाहिए। सो दोस्तों ये बात हो गया Bank Nifty के बारे में। निफ्टी के बारे में ऑलरेडी वीडियो मैंने अपलोड कर लिया है, ऊपर आई बटन पे या कार्ड्स के ऊपर में क्लिक करके आप वो वीडियो भी देख सकते हैं कल के व्यू के बारे में। Thank you very much for watching this video. Hope आपको वीडियो पसंद आया रहेगा। किसी भी तरह का सजेशन प्लीज उसे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए, so that we can improve our self. Thank you very much for subscribing our channel and, uh, being with us as a platinum member. Hope आप उस बेनिफिट को एंजॉय कर रहे होंगे। सो होप कल का वीक, कल का दिन आपके लिए जोरदार हो। कल के एक्सपायरी में आप खूब सारा पैसा कमाएं। Good night.